हलो दोस्तो तो फाइनली जो मेरा एडसेंस तीन है वो मेरा आ चुका है देख लिज़े आप लो इस पिन को हमको लेने में क्या-क्या परेसानियों का समना करना पड़ा मुझे हम आप लोग को वो बताने वाले हैं और आप लोग ये गलती जो हम गलती की हैं वो आप लोग को ये पिन आने में बहुत ही मुश्किल हो सकता है हो सकता है कि आपका पिन ना भी है ठीक है हम आप लोग की इस वीडियो में ये बताने वाले हैं कि Google AdSense का पिन अगर आप लोग जब भी अपलाई करेंगे तो क्या आप लोग को गलती नहीं करना है जब एड्रेस वेरिफिके तो वहाँ पे जो address होता है address के साथ साथ दोस्तों वहाँ पे आप लोग को एक mobile number का भी option देता है ठीक है जो की कभी भी mistake से आप लोग को गलती नहीं करना चाहिए वहाँ पे आप लोग को address के साथ एकदम ध्यान से सुनिए अगर आप यूटूबर है तो ठीक है address के साथ साथ आप लोग को क्या देना चाहिए mobile number जरूर देना चाहिए और उसके नीचे भी एक option रहता है ठीक है कि वहाँ पे आपको mobile number को लिखने के लिए तो address के साथ में और mobile number नीचे ठीक है phone जो number रता है mobile number उसमें भी आपको दे देना है ठीक है ताकि जब भी आपका Google AdSense जब भी आ इसमें हमारा यही गल्ती हुआ था कि mobile number हम नहीं दिये थे इस वज़े से हमारा कप से यह रखा हुआ ठीक है और हम बार बार जा रहे थे तो प्यून बोल रहा था डागर का कि नहीं आपका नहीं आया था ठीक है नहीं आया है मतलब ध्यान ही नहीं दिया ठीक है तब हम गया था तो ज्यादा प्रेसर देने के बाद उन्होंने देख़ा तब ज्टेफ सकते हैं इसधों बिगड़ चुका है प्यून ने हमको साब बोला कि इसमें मोबाइल नमबर नहीं लिखा हुआ था ठीक है और उतना ज्यादा पता नहीं चल रहा था हम कहां जाकर कि आपको खोज तें तो साथ में आप मोबाइल नमबर भी आप लोग जरूर देदें ताकि उनको जब आपका घर नहीं मिल पाए म अब फिर हम ज्यादा टेंशन में हो गया थे कि किस तरीके से होगा अगर माल लेते हैं अगर ये पीन नहीं भी आता तो कोई दिकत नहीं था ठीक है लेकिन आज आता है तो थोड़ा फिलिंग अच्छा आता है ठीक है क्योंकि इससे आप लोग मेल के थुरू भी आप लोग टेंशन नहीं लेना है ठीक है लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं तो ये गलती आपको क्या कि आप लोग को गलती नहीं करना चाहिए जब भी एड्रेस वेरिफिकेशन करेंगे तो वहाँ पे एड्रेस के साथ बगल में आपको फोन नमबर भी दे देना है उसके नीचे भी आपका फोन नमबर का उसन रहता है उसमें भी आपको दे देना है ठीक है ताकि जब भी ये पिना है आपका एड्रेस के साथ लिखा रहा है फोन नमबर ठीक है आपके पास प्यून कॉल करेंगे और सबसे ज्यादा इंपोर्डेन बात यह है कि अब एड्रेस वेरिफिकेश होता है कि हाँ आया होगा तो आपको जरू मिल जागा कई बार हम भी जा चुके थे ठीक है लेकिन आज जा करके हमको ये मिल गया है तो चलिए हम आप लोग को ये पीन को अन्बॉक्सिंग करके आप लोग को दिखा देते हैं कि किस तरीके का ये पीन होता है ठीक है तो इस से आप लोग को फार देना है ऐसे तो यह अल्रेडी फटा हुआ था ठीक है तीन तरफ से देखी यहां पे तीन तरफ से यहां पे देता है यहां पे आपको यहां पे क्या कर देना है इसको हटा देना है ठीक है इसको हटाने के बाद जो है finally जो आपका pin है दिख जाएगा देखे पहले इस तरीके का Google इस तरीके का लिखा हुआ रहेगा ठीक है और finally जो आपका six digit का pin है इसी का सबको इंतजार रहते है इतना मेनत करने के बाद हमको यह pin मिला है ठीक है अब इसको हम क्या करेंगे इंटर करेंगे तो चलिए अब हम आप लोग को pin verification करना बताते हैं तो वीडियो को सुरु से हम तक जोड़ देखिएगा अगर यहां तक आप लोग रुख गये हैं तो ठीक है तो चलिए हम आप लोग को ले चलते हैं laptop के screen पर अगर आप लोग के पास laptop नहीं है तो कोई बात नहीं है आप लोग मोबाइल से भी एक काम कर सकते हैं तो यहां पर हमको Google पर type करना होगा Google AdSense यहां के बाद आपको यहां पर आना होगा Google AdSense आप लोग को दीख रहा होगा इस पर हम लोग क्लिक करेंगे यहां पर आप लोग को दीख जाएगा verify ठीक है यहां पर हम लोग verify करेंगे अब यहां पर हम लोग क्या कर देना है verify लगबर हम तीन बार कर चुके है तो देखिए यहां पर recent का pin भी नहीं दे रहा है अब simply हम मेरा तो आचुका है यहां पर फिर नहीं ले पाएगा ठीक है तो आप लोग को एकदम ध्यान से pin को apply करना है चलिए हम यहां पर pin को डाल देते हैं चलिए यहां पर हम क्या कर चुके है pin को यहां पर डाल चुके है अब बस यहां पर हमको submit कर देना है ठीक है यहाँ पे अब आप लोग को नहीं दीख रहोगा, ठीक है, यहाँ पे कोई भी ऐसा फेरिफिकेशन के लिए कुछ नहीं दीख रहा, ठीक है, एक बार हम और देखते हैं आपे, जो यहाँ पे लिखा हुँआ आ रहा था कि address को verify करिए तो यहाँ पे wall आप नहीं आ रहा है ठीक है यानि कि मेरा successfully address verify हो चुका है ठीक है तो हम आप लोग को आप देखा देना चाहते है payment section में हम जाएंगे ठीक है payment section में अगर आप लोग जाएंगे तो देखिए है आप लोग को अब जैसे हम लोग payment पे आएंप पे payment method देख रहा है यहाँ पे तो हम लोग को यहाँ पर क्या करना होगा यहाँ पर click करके अब हम लोग को bank account को जोडना पड़ेगा ठीक है जैसे add payment method पे हम लोग को मिल जाएगा यह सारा हम लोग को आफसन मिल जाएगा लेकिन यहाँ पर सबसे जो important बात यह आता है swift code का ठीक है यहाँ पर swift code जो है जब जाएगा आप लोग bank में जिस bank में आपका खाता है वहाँ जाएगे तो लाइक जब करेगा और इस वीडियो को ज्यादस ज्यादस सेर कर दीजे और चैनल पर पाली बार होगे तो सब्सक्राइब जब करेगा चलिए आज के लिए इतना ही फिर मिलता है आप लोग से नेक्ट वीडियो में